दोस्तों यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ और हाईलाइट करना चाहता हूँ। ये कोई ट्रेडर है जिन्होंने हमें मैसेज किया है हमारे आईडी पे, तो इनका पाँच हज़ार का कैपिटल था और इनका छप्पन हज़ार का Loss हुआ है। और ये Loss हुआ है Fin Nifty में, वहाँ भी इन्होंने कुछ ग्लिच विच किया है। ये प्रॉफिट में थे लेकिन Fin Nifty ने इनकी वाट लगा दी। माइनस फिफ्टी सिक्स थाउजेंड दिखा रहा है और इनका जो Loss है वो अभी फ़िलहाल मुझे लगता है कि ब्रोकर इनसे मांग रहा है कि आप बैलेंस जो पेमेंट है वो करिए। देखिए ब्रोकर की गलती नहीं है, गलती आपके एक्सचेंज की है, एनएससी की गलती है और सेबी की गलती है जो मिली भगत में ये काम कर रहे हैं। अच्छे खासे रूल्स थे, ये सब इशू जो है ये ऐसा लगता है कि हम जा रहे हैं रोड पे और हमारे ऊपर हर दिन बिजली गिरेगी, किस दिन हम मर जाएंगे हमें पता नहीं, ये वैसा लग रहा है। मतलब मार्केट को इन्होंने ऐसा बना दिया सीरियसली, मतलब ऐसा मैंने कभी इमेजिन नहीं किया था कि इतना ज़्यादा ओपन लूट मचेगा, इतना ज़्यादा मिल के ये लोग ऐसा काम करेंगे। तो फ़िलहाल के लिए देखिए आपके पास यही सोल्यूशन है, अगर आपके साथ ऐसा इशू हो रहा है से मेल वेल कर लीजिए, ट्वीट वीट कर लीजिए, सब कुछ कर लीजिए, लेकिन एक लौता मुझे लग रहा है वो है कोर्ट ऑफ लॉ। कोर्ट में जाइए क्योंकि आपके पास पूरे प्रूफ हैं, सबूत हैं आपके पास। और वो जो एनएससी का जो एक्सचेंज वो जो आया था सर्कुलर जिसमें इस लिमिट को हटाया गया है, क्या रीज़न था कि लिमिट हटाया गया है? उस लिमिट को हटाने से जब लोगों को इतना Loss हो रहा है तो उस लिमिट को वापस क्यों नहीं लिया जा रहा इमीडिएटली, क्यों सुनवाई नहीं हो रही है? तो मेरा सिंपल कहना यह है कि जिसके भी पहुंच है हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, जहां भी आप कोर्ट में केस लगा सकते हो वो करो। दूसरी चीज़, अगर आप एक इंडिविजुअल हो तो आप कंज्यूमर फोरम में जाओ। ये कंज्यूमर के साथ सीधी लूट है, लूट है, ठीक है। जो पेनाल्टी है जो लगती है कई बार मार्जिन में, वो भी एक तरह की लूट है, लेकिन कोई आवाज़ नहीं उठा रहा। तो मेरे हिसाब से तो सिंपल एक ही तरीका बचा है, कंज्यूमर फोरम में जाइए, केस करिए, लूट करिए और ये पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। जब ब्रोकर को Loss होगा तो ब्रोकर आवाज़ उठाएगा, लेकिन मेरा कहना है कि आपको आपकी गलती नहीं है, ये सिस्टम को इस तरीके से इन लोगों ने लूप होल क्रिएट किया गया है कुछ लोगों को बेनिफिट करने के लिए। तो मेरा सिंपल कहना यही है कि प्लीज़ हिम्मत मत हारिए, लड़िए, क्योंकि आपके साथ ये हुआ है। और मैं कह रहा हूँ अगर आप आज आपके साथ नहीं हुआ है, आप चुप हो, आपके साथ बहुत जल्दी कभी भी हो जाएगा। आप कौन सा स्टॉक ट्रेड कर रहे हो, कौन सा एक इंडेक्स ट्रेड कर रहे हो, ऑप्शन है, फ्यूचर है, कहीं भी हो जाएगा। आज मैंने सुना बाटा में हुआ है, आज श्री सीमेंट में हुआ है, निफ्टी में हुआ है, BankNifty में हुआ है, हर जगह तो हुआ है, तो कहाँ नहीं हुआ है? कोई ना कोई तो फंसा ही होगा, अच्छे खासे लोग फंसे होंगे। तो मेरा कहना है ये एक तरीका मुझे समझ में आ रहा है कि आप कंज्यूमर फोरम में जाइए, प्रॉपर केस फाइल करिए। दूसरा है अगर कोई हाई कोर्ट वाई कोर्ट में कोई है, पहचान है, अगर कोई सुन रहा है मुझे जो खुद लॉयर हैं, प्लीज़ पब्लिक के भले के लिए आप कुछ स्टार्ट करिए पीआईएल, क्योंकि ये पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन है। This is a लूट टू पब्लिक। डेढ़ करोड़ लोग आए हैं मार्केट में, सबको लूट पाट करके ये लोग भगा देना चाहते हैं, पता नहीं क्या चाहते हैं, इंटेंशन तो मुझे नहीं समझ में आ रहा, लेकिन ये दिखाता है कि they have done it intentionally. कुछ लोगों को बेनिफिट और बाकी सबको चूना लगाने के लिए ये बनाया गया सिस्टम। सब डरे हुए हैं, मैं कह रहा हूँ हर ट्रेडर बड़ा छोटा डरा हुआ है, कांप रहा है। ट्विटर में लाख लाख डेढ़ डेढ़ लाख फॉलोअर वाले कांप रहे हैं। अगर आपको लग रहा है उनको फ़र्क नहीं पड़ रहा, लेकिन शायद उनमें गट्स नहीं है, हिम्मत गूदा नहीं है उनमें बोलने का। मैं यहाँ पे सिर्फ इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता।
मेरे को मार्केट से दस साल के लिए बैन कर दो, कोई दिक्कत नहीं है भैया, बहुत काम किया है, बहुत कर लेंगे, आईटी सेक्टर में काम किया है, फिर से चले जाएंगे, लेकिन चोरी चकारी के खिलाफ चुप नहीं रहेंगे। अगर आपके अंदर भी ईमान धर्म है कुछ ना, तो चुप मत रहिए, कोर्ट में जाइए, केस करिए, कंज्यूमर फोरम है और आपके पास सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट है ही, तो ऐसा नहीं है, लेकिन जाना पड़ेगा। जब बहुत सारे लोग जाएंगे ना, तब ये आवाज़ बुलंद होगी और तब सेबी पे फाइन लगना चाहिए, सेबी का पूरा मैनेजमेंट बदलना चाहिए और एनएससी के पूरे पूरे मैनेजमेंट को बदलना चाहिए कि तुमने किस बेस पे ये सब किया। छोटी चीज़ नहीं है ये, पब्लिक का पैसा लूटने का पूरा ओपन तरीका है। पाँच हज़ार वाले आदमी को छप्पन हज़ार रुपये का लॉस, मतलब ये तो कभी, ये तो लूट है यार, ये तो वो बेचारा क्या करेगा, किडनी बेच के आपको पैसा देगा। मतलब छोटा ट्रेडर पाँच हज़ार दस हज़ार से शुरू करता है, क्या वो अब पूरा घर बेच के ट्रेडिंग करने के लिए मार्केट में आए? आप चाहते क्या हो? तो ये सुनवाई होनी चाहिए इसकी। आई होप सही आदमी जो मुझे सुन रहा होगा, या अगर कोई जानता है, ऐसे लोग को जानता है जो लोग इसके खिलाफ खड़े हो सकते हैं, तो प्लीज़ डू समथिंग। मेरी जितनी लिमिट है मैं कर रहा हूँ। एक तो आपको सबसे बड़ी चीज़ है पता होना चाहिए कि क्या चल रहा है, हज़ारों लोगों को तक ये बात पहुंचनी चाहिए कि क्या लूट चल रही है, क्योंकि एक एक आदमी के साथ ही होता रहेगा, आपको कभी पता नहीं चल पाएगा। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। आई होप आप इसको ध्यान देंगे और थोड़ा सा कोशिश करेंगे इसके खिलाफ आवाज़ उठाने की। सिंपल तरीका है, अपने लेवल पे कंज्यूमर फोरम में जाइए और बड़े लेवल पे जा सकते हैं तो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जाइए। मैं कह रहा हूँ पैसा नहीं, पैसा आपका कम गया है या ज़्यादा गया है, डजेंट मैटर, जिस दिन चला जाएगा उस दिन आपकी कोई सुनेगा नहीं। तो this is right time to raise your voice, आवाज़ उठाइए। और इसी तरीके से मैं भी कोशिश करता रहूँगा हाईलाइट करने का इन चीज़ों को। Please don't take it lightly, बहुत सीरियस इशू है ये, बहुत बड़ा बहुत बड़ा स्कैम है। एनएससी का जो को को लोकेशन स्कैम था उसके बाद उससे भी बड़ा स्कैम है ये, क्योंकि इसमें सब चुप है, दिख रहा है लूट मची है, फिर भी सब चुप है। आप चुप मत रहिए। धन्यवाद।